Hello hi everyone, stock one में आप लोग का स्वागत है। तो आज हम लोग बात करेंगे, अ, करने वाले ONGC शेयर्स के बारे में। बट उससे पहले कि इंपॉर्टेंट चीज़ गाइस, जिनके लिए भी चैनल नया है या फर्स्ट टाइम विजिट करें तो प्लीज़ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे बात करें ONGC शेयर्स के बारे में तो आप देख सकते हैं कि राइट नाउ 284 रुपीज़ पे ट्रेड करते हुए दिख रही है एंड अच्छा खासा फ्लो मेंटेन करते हुए दिखी है। आज के दिन अगर बात करें तो देख सकते हैं 1.92% की तेजी एंड अच्छी तेजी देखने को मिल रही है। मतलब मार्केट में ओपन हुई थी नेगेटिव से, देन अगेन अच्छा जंप, देन अगेन जंप करने का बार बार ट्राई कर रही थी एंड एट द एंड में यहाँ पे देख सकते हैं एक अच्छी जंप देखने को मिल गई है। अब यहाँ पे टेक्निकल पैटर्न के बारे में बात करेंगे एंड डिलीवरी सब के बारे में बात करेंगे तो वीडियो ज्यादा लंबी नहीं होगी, बट पूरी वीडियो को वॉच करना है। एंड अभी तक चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो जाके चैनल सब्सक्राइब कर लो। यहाँ पे एक और वीडियो आ गई टाटा पावर के बारे में, यहाँ पे बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है तो आप वो भी वीडियो जाके देख सकते हो। अब यहाँ पे बता देना चाहता हूँ कि आप लोग को देख सकते हैं कि एक अच्छा खासा फ्लो मेंटेन होते हुए दिखा है। फाइव डेज पे बात करें तो फाइव डेज में भी अच्छी खासी एंड वन मंथ में भी यहाँ पे अच्छा खासा कॉन्सोलिडेट भी देखा है एंड रिकवरी भी अच्छी बनाते हुए दिखी है वन मंथ के अकॉर्डिंग। अब यहाँ पे अगर हम लोग फोकस डालें तो शेयर्स पे हम लोग पहले से ध्यान दिए हुए थे कि ये हमारा मेजर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है एंड स्ट्रॉन्ग सपोर्ट से देख सकते हैं वहां से रिवर्सल देखने को मिला एंड ये हमारा रेसिस्टेंस था, ये रेसिस्टेंस था एंड ये रेसिस्टेंस को ब्रेक करते हुए दिखी है। अब ये रेसिस्टेंस को ब्रेक करते हुए दिखी तो दो तीन चीज पे और भी थोड़ा हम लोग ध्यान डाल लेते हैं एंड यहाँ पे अगर फोकस करें तो शेयर जब तक इस पॉइंट को ब्रेक नहीं करती है, मतलब ये हमारा नेक्स्ट टारगेट रहेगा 291। अगर इस पॉइंट को अगर ब्रेक नहीं करती, मतलब जब भी 291, चाहे अभी अगर हम लोग एक बार मतलब ऐसे बात करें तो देख सकते हैं 11 मार्च तक में अगर 300 तक क्रॉस नहीं करती है तब टेंशन लेने वाली बात है। इवन आपको होल्डिंग्स के साइड दिखाऊं तो होल्डिंग्स आप देख सकते हो 43.97% की होल्डिंग्स है एंड शेयर अच्छा खासा मूव दिखाई हुई है। बट अब दो तीन इंफॉर्मेशन और भी मैं आप लोग को दे देना चाहता हूं कि आज तो आपको पता है कि कौन सा डे है, मार्च फाइव, मार्च फाइव, बट मार्च 15 से थोड़ा सा मार्केट पे आप लोग ध्यान दीजिएगा। मार्च 15 से मार्केट पे प्रेशर बनना स्टार्ट होने का चांसेस है। मार्केट बहुत कोई बात कर रहे क्रैशेज एंड ऑल बहुत सारी चीज़ के बारे में, तो मैं भी थोड़ा सा बात कर ही लेता हूँ क्रैशेस के बारे में। तो यहाँ पे मार्च 15 के बाद से थोड़ा सा मार्केट में यहाँ वॉलेटिलिटी भी ज़्यादा देखने को मिलेगी। इवन आपको यहाँ पे मतलब जैसा सेबी का न्यूज़ आया था mid cap and small cap company सब बहुत ज़्यादा ओवर वैल्यूड हो गए, तो ऑफकोर्स आपको ये सारी शेयर्स में भी इफेक्ट थोड़ा मोड़ा देखने को मिलेगा। जैसा कि आप लोगों को पता है कि ऑफकोर्स ONGC बहुत बड़ी कंपनी है, बट हाँ मार्केट में गिरावट होगी तो थोड़ा सा तो इफेक्ट देखने को पड़ेगा, इसलिए आपको केयरफुल रहना अगर आप ट्रेड कर रहे हो मार्केट में तब। अब अगर आप लोग ध्यान दो तो देख सकते हैं सिक्स मंथ से इतने कितने प्यारे तरीके से कंसोलिडेट करते हुए दिखी है। एंड अगर इसके कंपैरिजन में और सारी आईओसी सब के बारे में बात करें तो वो सब में एक गजब लेवल की तेजी है, बट इसमें उतनी खास तेजी नहीं है, तो इसमें जो गिरावट का लेवल भी रहेगा ना वो बहुत कम रहेगा, तो जिसके चलते आपको पैनिक होने की जरूरत नहीं है। एंड हमारा सपोर्ट पहले से ये पहला स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, देख सकते हैं। एंड स्ट्रॉन्ग इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पे तक आते हुए दिखी बट अगेन रिकवरी बना ली। That's the good thing guys. Even अगर बात करें अभी के टाइम में नेक्स्ट नेक्स्ट सपोर्ट हमारा यहाँ पे था, तो ये ये आपको जिस दिन जैसे ही ये क्रॉस करते हुए दिखती है, ये लाइन क्रॉस करते हुए दिखेगी, आपको एक अच्छा तेजी देखने को बनेगा। तो अब वही मैटर करता है कि कितने दिन के अंदर में ये क्रॉस करते हुए दिखेगी। तो जैसे ही ये क्रॉस करती है तो मैं आप लोग को अपडेट कर दूंगा, इसलिए बोल रहा हूँ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, इनफैक्ट बेल आइकन पे भी क्लिक कर लो। दैट्स ऑल गाइस, यही था इस वीडियो में। बट हाँ, सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि अगर आप भूल जाओगे तो उससे आपकी लॉसेज है, मेरी नहीं। Thank you, have a nice day. Please subscribe this channel guys. And last most important thing guys, this video is just for educational purpose. तो अगर इन्वेस्ट करने का प्लान कर रहे हो तो एक बार अपने financial advisor से जरूर बात कर लेना, नहीं तो खुद से एनालाइज कर लेना।